हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? Bhavna Kitchen में फिर से आपका स्वागत है एक नए recipe के साथ। तो आज हम बनाएंगे देसी kachari ki sabji। तो ये शेखावाटी के अंदर बहुत ही पाई जाती है और इसमें बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इस, इस कार्तिक के महीने में। तो आज हमने ये कार्तिक के महीने में kachari ki sabji बना रहे हैं। बहुत ही लाजवाब सब्जी बनकर तैयार होगी। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और यहाँ पर हमने ये kachari है, इसको ऊपर से छील कर और स्लाइस के रूप में कट कर लिया है। और मसाले में हम काम में लेंगे एक चम्मच मिर्च पाउडर लाल, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ स्वाद के अनुसार नमक काम में लेंगे। और इसको हम अभी गैस को ऑन कर दिया है और इसके ऊपर हमने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई के अंदर दो बड़े चम्मच सरसों का ऑयल डाल देंगे और ऑयल को गर्म होने के बाद इसके अंदर हमने डाल दिया है थोड़ा जीरा तड़के के लिए और तेज़पत्ता और दालचीनी। और अब इसके अंदर तेल गर्म होने के बाद इसके अंदर हमने जो kachari थी जो अच्छे से धोकर और रखी थी वो इसके अंदर डाल दी है और तेल के अंदर फ्राई कर ली है। और इसके अंदर हमने मिर्च मसाला भी डाल दिया है। अब सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं चम्मच की सहायता से। ये देखिए, चम्मच को लगातार चलाते रहे ताकि ये इसके चिपके नहीं। तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। Kachari और मसाले को हम अच्छी तरह से थोड़ा मेट कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छा कलर आया है। Kachari ki sabji बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट सब्जी बनती है और इसके अंदर आप चीनी भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर इसमें थोड़ी चीनी डाल दी है, जिससे आप सब्जी का टेस्ट खट्टा मीठा अच्छा आएगा। और आप नहीं डालना चाहते हो नहीं डाल सकते हैं। और अब इसके अंदर थोड़ा पानी डाल दिया है एक कप और इसको थोड़ी देर के लिए हम पका लेते हैं। ये देखिए, थोड़े अच्छे बबल्स आने लगे हैं। पानी भी बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है। आप ग्रेवी कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इसको। आप बाजरे की रोटी के साथ खाते हैं बच्चा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। एक बार आप इस समय kachari ki sabji बनाकर खा ली तो आप बार बार आपका मन करेगा और बहुत ही लाजवाब सब्जी बनकर तैयार होती है। और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में। ये देखिए, सब्जी हमारी अच्छे से पककर तैयार हो चुकी है। बहुत ही अच्छी ग्रेवी आई है, देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसको हम गैस को बंद कर देंगे और एक अलग बाउल के अंदर निकाल लेते हैं, सर्विंग प्लेट के अंदर। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इस प्रकार सब्जी बनाते हैं तो छोटे बच्चे भी बड़े चाव से खाते हैं और बच्चा बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। सब्जी को देखते ही मुंह से लार टपकने लगती है। और ये देखिए, सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अच्छा, धन्यवाद। Thanks so much watching my video. Bye your take care. फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ।